Hello everyone, good morning all of you. In this video we are going to learn about Heaviside mutual inductance bridge. Heaviside mutual inductance bridge से हम लोग म्यूचुअल इंडक्टेंस को मेजर करते हैं सेल्फ इंडक्टेंस के टर्म में। चलिए देखते हैं, कह रहा है Heaviside mutual inductance bridge is use for to measure the mutual inductance. Mutual inductance को मेजर करने के लिए HEAVISIDE MUTUAL INDUCTANCE BRIDGE का यूज किया जाता है in terms of a known self inductance. जो सेल्फ इंडक्टेंस आपको पहले से पता है उसके टर्म में हम लोग क्या करते हैं, म्यूचुअल इंडक्टेंस को निकालते हैं। ये देखिए डायग्राम है mutual inductance, Heaviside mutual inductance bridge का। यहाँ पे देखिए ये आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस है एम। यहाँ पे देखिए यहाँ से सप्लाई, यहाँ पे current I one plus I two है, ये करंट ऐसे करके म्यूचुअल इंडक्टेंस होते हुए आएगा और I one इधर चला जाएगा, आई टू इधर आ जाएगा। तो आर वन एल वन में जो करंट आ रहा है वो I one है और are to L two में जो करंट है वो आई टू है। जब आपका ब्रिज बैलेंस रहता है तो डिटेक्टर में कोई भी करंट नहीं होता है, जीरो करंट होता है। तो ये जो I one current है वही हो जाएगा इसमें भी आर थ्री में, और ये जो आई टू करंट है वही हो जाएगा आर फोर में भी। चलिए अब हम लोग देखते हैं, मान लेते हैं let M is equal to mutual inductance of unknown coil. जो अननोन कॉइल है उसका म्यूचुअल इंडक्टेंस है M. At balance condition, balance condition पर क्या होगा, voltage across V, V B C, इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वही इसके क्रॉस वोल्टेज होगा, क्योंकि जब आपका बैलेंस होता है ब्रिज तो डिटेक्टर में जीरो करंट होता है, तो यहाँ बी और डी के पास पोटेंशियल क्या होता है, सेम होता है। तो इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वही इसके क्रॉस वोल्टेज होगा, means voltage across V B C is equal to V D C, इसके क्रॉस वोल्टेज और इसके क्रॉस वोल्टेज सेम होगा। अब देखिए इसके क्रॉस वोल्टेज क्या है, इसमें जो करंट आ रहा है वो I one है और रेसिस्टेंस क्या है आर थ्री है, और we is equal to क्या होता है I R होता है, means I one into R three हो जाएगा। और इसमें जो वोल्टेज होगा कितना हो गया I two into R four, तो I one R three is equal to क्या हो जाएगा I two into R four. इसको इक्वेशन वन मान लेंगे। यहाँ से I one is equal to क्या आ जाएगा, I one is equal to यहाँ से आपका आ जाएगा आई टू आर फोर बटे आर थ्री, यही आ जाएगा ना यहाँ से I one का वैल्यू, ये आ गया। अब देखिए यहाँ पे सेकेंड इसके लिए लिखिए ये, तो इसमें जो है म्यूचुअल इंडक्टेंस में जो करंट है वो कितना है I one plus I two, दोनों का सम है, I one इधर जा रहा है आई टू इधर जा रहा है, तो क्या आ जाएगा I one plus I two into J omega M.
This plus, अब देखिए इसमें I one कौन कौन सा करंट जा रहा है, I one जो करंट है ये आर्म और ये आर्म में जा रहा है, मीन्स I one को बाहर कीजिए, क्या हो गया R one plus R three और plus J omega L one, तो ये वाला टर्म आ गया is equal to. अब इसमें क्या हो जाएगा, आई टू करंट है, इसमें ये आर्म में भी जा रहा है, इस आर्म में भी जा रहा है, तो R two plus R four plus J omega L two, तो यहाँ पे जे ओमेगा एल टू आपका आ गया। अब यहाँ से क्या करना है, putting the value of I one in equation two, यहाँ से जो I one आपका आया है ये I one का वैल्यू इसको इक्वेशन टू, ये वाला इक्वेशन में पुट कर दीजिए, जहाँ जहाँ I one है वहाँ पे आई टू आर फोर बट्टे आर थ्री कर दीजिए। तो देखिए यहाँ I one है, I one की जगह क्या लिखिए आई टू आर फोर बट्टे आर थ्री प्लस ये I two into J omega M plus ये वाला I one है तो I one की जगह पे क्या लिखेंगे आई टू आर फोर बट्टे आर थ्री इंटू ये R one plus R three plus J omega L one is equal to I two R two plus R four plus J omega L two लिख दिए। अब क्या करना है, इसको रीअरेंज करना है, इसको क्या करना है, रीअरेंज करना है। इस इक्वेशन को जब रीअरेंज करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा R two plus R four plus J omega L two equal to R one R four बट्टे R three plus R four plus J को बाहर कर लीजिए। यहाँ पे देखिए इसमें भी जे है, यहाँ जे है, यहाँ जे है। जब इसको कीजिएगा तो जे को बाहर कीजिए, ओमेगा एम कॉमन ले लीजिए, वन प्लस आर फोर बट्टे R three plus omega L one but L one R four बट्टे आर थ्री, ये आपका आ जाएगा। इसको रीअरेंज करने पे, ये इक्वेशन को रीअरेंज करने पे ये वाला टर्म आ जाएगा। अब क्या करना है, सेपरेट करना है, separating real and imaginary parts and equating them on both side. दोनों को क्या करना है, सेपरेट करना है, रियल को एक साथ कर लेना है, इमेजिनरी को एक साथ कर लेना है। तब आपको जब रियल को कीजिएगा यहाँ से इसको सॉल्व करने पे तो रियल पार्ट का क्या आ जाएगा, R two R four equal to R one R four बट्टे R three plus R four आ जाएगा। यहाँ से आपका इसको फिर आप सॉल्व कर लीजिए तो ये वाला इक्वेशन आएगा आर थ्री आर फोर और आर थ्री आर फोर कट जाएगा, तो आर वन इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ से आर टू आर थ्री बट्टे आर फोर, यहाँ से आपका आर वन का वैल्यू आ जाएगा। जब यहाँ से रियल टर्म को आप इक्वेट करेंगे, रियल टर्म को करेंगे तो आर वन का वैल्यू आ जाएगा, और जब इमेजनरी टर्म को इक्वेट करेंगे तो आपको यहाँ से एम का वैल्यू आ जाएगा। इमेजनरी टर्म को रीअरेंज करिएगा तो एम का वैल्यू आ जाएगा, तो एम इक्वल टू क्या आ जाएगा R three L two minus R four L one बटे R three plus R four. Unknown mutual inductance of the coil, M क्या है, unknown mutual inductance of the coil, coil का अननोन म्यूचुअल इंडक्टेंस है। अब देखिए आपको आर वन और एम का वैल्यू पता चल गया, आर वन, आर वन और एम का वैल्यू पता चल गया। यहां से क्या करेंगे हम लोग एल टू और are to का भी वैल्यू पता कर लेंगे। कह रहा for the determination of mutual inductance the self inductance of the mutual inductor must be known. देखिए यहाँ पे अगर आपको सेल्फ इंडक्टेंस नहीं पता होगा तो म्यूचुअल इंडक्टेंस नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एल टू एल वन है। तो सेल्फ इंडक्टेंस है एल वन और एल टू क्या है, सेल्फ इंडक्टेंस है। तो वो आपको जब तक नहीं पता होगा तब तक आप एम का वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं। तो यहाँ से आपको ये पता होना चाहिए, सेल्फ इंडक्टेंस आपको पता होना चाहिए। HEAVISIDE MUTUAL INDUCTANCE BRIDGE can be use to determine self inductance as follows. अब देखिए यहाँ से HEAVISIDE MUTUAL INDUCTANCE BRIDGE से सेल्फ इंडक्टेंस को कैसे हम लोग पता करेंगे। तो मान लेते हैं let L two be the unknown self inductance. ये जो एल टू है ये अननोन सेल्फ इंडक्टेंस है। From bridge balance condition we have, bridge balance condition से हमको आर वन और एल वन एम मिल गया है। आर वन इजक्वल टू कितना आ गया है, आर टू आर थ्री बटे आर फोर, और M equal to R three L two minus R four L one बटे R three, R three plus R four. यहाँ पे आर थ्री हो जाएगा R three plus R four हो गया। अब क्या करना है, यहाँ से एल टू का वैल्यू निकाल दीजिए। यहाँ से दिस इक्वेशन, ये जो एम है यहाँ से आप एल टू का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहाँ से एल टू का वैल्यू जब निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, L two equal to M into R three plus R four plus R four L one बटे आर थ्री। इसी के टर्म में यहाँ से एल टू निकाल दीजिए, सब टर्म दिया हुआ है, यहाँ से एल टू निकल जाएगा। और इसी को फिर एल टू को हम क्या रीअरेंज करके कैसे लिखेंगे, L two equal to M one plus R four बटे R three plus R four बटे R three into L one. यहाँ से आपका एल टू का वैल्यू निकल जाएगा सेल्फ इंडक्टेंस का। और also R two equal to क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए आर वन इक्वल टू क्या है, R one equal to R two R three बटे आर फोर है। तो यहाँ से आर टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, R two equal to R one R four बटे आर थ्री। देखिए आर वन आर फोर बटे आर थ्री, तो यहाँ से आपका एल टू और are to का वैल्यू पता हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे। अब हम लोग HEAVISIDE MUTUAL INDUCTANCE BRIDGE का फेजर डायग्राम देखेंगे। तो देखिए ये इसका फेजर डायग्राम है। यहाँ पे इसमें जो करंट है I one है, इसमें जो करंट I to है। अब देखिए हम लोग जानते हैं रेसिस्टेंस जो होता है सेम फेज में होता है वोल्टेज और करंट। इंडक्टर में क्या होता है, वोल्टेज जो है लीड करता है करंट से 90 डिग्री से, और कैपेसिटर के केस में क्या होता है, वोल्टेज लैग करता है करंट से 90 डिग्री से। तो यहाँ पे कैपेसिटर तो है ही नहीं, इंडक्टर है और रेसिस्टर लगा हुआ है। तो इंडक्टर क्या हो गया, 90 डिग्री से लीड करेगा, वोल्टेज होगा 90 डिग्री से लीड करेगा करंट से, और रेसिस्टर में सेम फेज में होता है। तो देखिए यहाँ पे I one है, तो सपोज कि ये आपका I one current हम मान लिए, ठीक है। अब देखिए इसमें इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा, voltage across V A B, V A B के जो अक्रॉस वोल्टेज है वही हो जाएगा voltage across V A D.
क्योंकि सेम पोटेंशियल पे ये दोनों वोल्टेज क्या होगा, इक्वल हो जाएगा। तो V A B equal to क्या आ जाएगा, वी ए डी। और वी ए बी में यहाँ देखिए इस रेसिस्टेंस आर वन के लिए वोल्टेज क्या हो जाएगा, I one into R one. तो I one into R one equal to क्या हो जाएगा, इसमें जो करंट ये वोल्टेज होगा, ये इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा क्या हो जाएगा, I two into R two, क्योंकि वोल्टेज सेम है तो ये जो रेसिस्टर है I one into R one equal to क्या हो जाएगा, I two into R two हो जाएगा। इसमें, इसमें जो वोल्टेज होगा वही वोल्टेज यहाँ पे भी होगा, सेम वोल्टेज है, तो I one R one equal to I two into R two हो गया। और इसमें जो वोल्टेज होगा I one R three equal to क्या हो जाएगा, आई टू आर फोर। इसमें जो वोल्टेज होगा सेम वोल्टेज ये इसके होगा, means V B C equal to क्या हो जाएगा, V D C, means I one R three equal to क्या हो जाएगा, आई टू आर फोर। तो देखिए ये भी रेसिस्टर है तो वोल्टेज और करंट क्या होगा, सेम फेज में होगा। तो यहाँ पे I one R three equal to I two R four ले लिए, सेम फेज में है, रेसिस्टर है तो सेम फेज में होगा, सब रेसिस्टर सेम फेज में हो गया। अब देखिए इसमें जो है इंडक्टर है एल वन, तो इंडक्टर क्या होता है, वोल्टेज जो है 90 डिग्री से लीड करता है। तो यहाँ पे देखिए ये क्या होगा, 90 डिग्री से लीड करेगा, तो ये आपका जे, आ, इसमें वोल्टेज क्या हो जाएगा, एल वन जो है उसमें वोल्टेज क्या हो जाएगा, I one omega L one हो जाएगा वोल्टेज, और करंट से वोल्टेज क्या होगा, 90 डिग्री लीड कर, लीड, लीड करेगा, तो यहाँ पे 90 डिग्री लीड करेगा, ये आपका I one omega L, I one omega L one हो गया। अब देखिए इसमें जो है ये भी म्यूचुअल इंडक्टेंस है, ये भी लीड करेगा 90 डिग्री से, तो ये आपका इसमें जो वोल्टेज होगा कितना होगा, I one plus I two into J omega M, इसमें वोल्टेज यही होगा, तो ये आपका हो गया, क्योंकि इंडक्टर है तो लीड कर रहा है 90 डिग्री से। अब देखिए रिजल्टेंट जो हो जाएगा, रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, ये, ये इसका रिजल्टेंट हो जाएगा टोटल, ये टोटल मिला के आपका रिजल्टेंट आ गया। अब देखिए यहाँ से फाइनल जो रिजल्टेंट होगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये जो आपका फाइनली वोल्टेज आ गया, वी एस सी जो है या ई बोलिए, ये आपका फाइनली आ गया। यहाँ से आपका आई वन आर सी है equal to I two R T, means ये जो है अगर आप इसको देखें वोल्टेज के टर्म में तो यहाँ पे फाइनली वोल्टेज आपको मिल जाएगा, फाइनली वोल्टेज मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आई वन आर थ्री है, I one R three means V three है, यहाँ पे V three equal to V four हो जाएगा, तो और यहाँ से आपका वोल्टेज आ रहा है, तो ये फाइनली आपका आउटपुट वोल्टेज आ जाएगा, जो वोल्टेज है रिजल्टेंट वोल्टेज फाइनली। तो ये आपका फेजर डायग्राम है। Thank you for watching this video, thank you so much.